प्रमुक्रक्षा अध्यक्ष विपिन रावत ने गुरुवार को कहा कि कटरपंथ मुक्त देश बनाने के लिए भारत में कैम चुलाए जा रहे हैं क्यूकि ऐसे गुरुवादों को अलग करना बेहत जरूरी है जो देश में कटरवाद खेला रहे हैं राजधानी दिल्ली में हो रहे राईसीना डायलोग कालेक्रम को संबोधित करते हुए कश्मीर के हालात पर विपिन रावत ने कहा कि घाटी में 10-12 साल के बच्चों को कटरपंथी बनाने की कोशिश की जा रही है जो चिंता का बहुत बड़ा विशे है उन्होंने कहा कि कटरपंथी से इन लोगों को अलग किया जा सकता है लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो पूरी तरह से कटरपंथी हो चुके हैं जिसके बाद इन लोगों को कटरपंथ मुक्त कैम पिल ले जानी की जरूरत है ताकि देश का भविश सुरक्षित रह सके विपिन रावत ने आगे कहा कि सिर्फ भारत ही नहीं बलकि पाकिस्तान में भी कटरपंथ मुक्त शिवर चलाए जा रहे हैं क्योंकि पाकिस्तान को भी यह एसास हो गया है कि जो आतंगबात महाँ पनप्रा है वह उन्हें भी खत्म कर सकता है बता दे कि ऐसा पहली बार हुआ है जब किसी शीर्फ अधिकारी ने कटरपंथी पर खुल कर बोला है और इसको खत्म करने की बात कही है उन्होंने कहा है कि आतंगबात को रोकने का सबसे बड़ा तरीका पहले कटरपंथ को रोकना है तभी आतंगबात पर अपना बंद करेगा क्योंकि हर बड़ी लक्ष की शुरुवात पहले छोटी चीज से होती है राइसीना डायलोग में विपिन रावत में कहा कि सबी देशों को एक जुठ होकर कटरपंथ के खिलाब आवाज उठानी होगी और इसके खिलाब वैश्विक लड़ाई शुरू करनी होगी तभी हम आतंगबात की जड़े कमजोर कर सकते हैं और उनकी रोक थाम कर उन पर लगाम लगाया जा सकता है